जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे vat savitri vrat साल 2022 में कब मनाया जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि vat savitri vrat का क्या महत्व है और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में vat savitri vrat का बहुत ही अधिक महत्व है। ये व्रत सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र तथा सुखद वैवाहिक जीवन के लिए करती हैं। ये व्रत सौभाग्य के लिए बड़ा व्रत होता है। ये व्रत ज्येष्ठ माह की अमावस्या को मनाया जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं वट वृक्ष यानी बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं। इसीलिए इस व्रत को बरगदाही के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, vat savitri vrat के दिन सावित्री ने अपने मृत पति सत्यवान को यमराज से पुनः जीवित कराने का वरदान प्राप्त किया था, जिससे सावित्री का पति सत्यवान पुनः जीवित हो सका। इसी के बाद सावित्री को सती सावित्री कहा जाने लगा। तब से वट सावित्री वाले दिन सुहागिन महिलाएं भी पूरी श्रद्धा और संकल्प के साथ वट वृक्ष की पूजा करके अपने पति की दीर्घायु और प्राण रक्षा के लिए ये व्रत करती हैं। आपको बता दें कि इस व्रत में बरगद के पेड़ का विशेष महत्व होता है। बरगद के वृक्ष में त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास होता है।
बरगद के वृक्ष में अनेक शाखाएं लटकी होती हैं।
इन्हें सावित्री का रूप माना जाता है। इसीलिए इस दिन इस वृक्ष की पूजा करने से सौभाग्य और संतान की प्राप्ति होती है। साथ ही सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि vat savitri vrat की पूजा विधि क्या है। दोस्तों, वट सावित्री की पूजा के लिए विवाहित महिलाओं को बरगद के पेड़ के नीचे जाकर विधिवत पूजा करनी चाहिए, या आप घर पर ही बरगद के पेड़ की डाली मंगवाकर उसे किसी गमले में गाड़कर उसकी भी पूजा कर सकती हैं। इसके लिए आप प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके निर्जल रहकर vat savitri vrat का संकल्प करें। इस व्रत में महिलाओं को पूजा के समय एक नई नवेली दुल्हन की तरह सोलह श्रृंगार करके सजना चाहिए।
फिर पूजा की थाली लगाएं, जिसमें रोली, कुमकुम, मौली, फूल, पान का पत्ता और सीजनी फल जैसे खरबूजा आदि ले लें और साथ ही गुड़, भीगे हुए चने, घर पर बने हुए आटे की मिठाई, पंखा, कच्चा सूत, धूप, घी का दीपक और एक लोटे में जल लेकर आप बरगद के पेड़ के नीचे जाएं। फिर बरगद के पेड़ की जड़ में जल चढ़ाएं। फिर कुमकुम और रोली लगाएं। इसके बाद आप फूल माला आदि चढ़ाएं, फल का भोग लगाएं। इसके बाद धूप दीप जलाएं। फिर सच्चे मन से पूजा करके अपने पति की लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य की कामना करें। इसके बाद आप कच्चा सूत लेकर वट वृक्ष की परिक्रमा करते हुए सूत को बरगद के तने में लपेटें और बरगद के वृक्ष की कम से कम सात बार परिक्रमा अवश्य करें। इसके बाद आप पंखे से वट वृक्ष को हवा करें। फिर भीगे हुए चने के साथ कुछ धन या वस्त्र के साथ अपनी सास को भेंट देकर उनके पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। तत्पश्चात आप वट वृक्ष की कोपल खाकर अपने उपवास को पूरा करें। चलिए अब जान लेते हैं कि साल 2022 में वट सावित्री का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि vat savitri vrat 30 मई 2022 दिन सोमवार को रखा जाएगा और अमावस्या तिथि की शुरुआत 29 मई 2022 की दोपहर को दो बजकर चौवन मिनट पर हो जाएगी और अमावस्या तिथि की समाप्ति 30 मई 2022 की शाम को चार बजकर उनसठ मिनट पर होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।